दोस्तों, जिस तरीके से हम लोग अपने लिए आलीशान घर बनाना पसंद करते हैं, बिल्कुल उसी तरह चिड़िया भी अपने लिए आलीशान घोंसले बनाना पसंद करती है और अपने लिए ऐसे सब घोंसले बनाती है जिसे जानने के बाद आप चौंक जाएँगे। आप सबने ज़्यादातर पक्षियों को पेड़ के ऊपर अपना घोंसला बनाते देखा होगा, लेकिन दुनिया भर में ऐसे भी पक्षियाँ पाई जाती हैं जो कि ज़मीन के नीचे से लेकर पानी के ऊपर अपना घोंसला बनाना पसंद करती है। और पक्षियों द्वारा बनाए गए घोंसले इतने ज़्यादा सुंदर होते हैं जिसे देखने के बाद आप दंग रह जाएँगे। नंबर वन, इस पक्षी को देखिए। ये पक्षी पानी में अपना घोंसला बनाना पसंद करती है और ये पक्षी पानी में रहना पसंद करती है। इस पक्षी का नाम है अफ्रीकन जकाना। इस पक्षी के लंबे पैर होते हैं जिसके मदद से पानी में तैरते झाड़ियों पत्तों पर बड़ी आसानी से चल सकती है। इन्हीं के चलते ये पक्षी बड़े आराम से पानी के ऊपर चल सकती है। ये पक्षी पानी में सूखे पत्तों पर अपना घोंसला बनाना पसंद करती है। ये अफ्रीकन जकाना पक्षी पानी में ही अपना घोंसला बनाती है, अंडे देती है, पानी में ही रहती है और अपना शिकार भी पानी में ही करती है, यानी अपना ज़्यादातर जीवन पानी में ही जीती है। और ये पक्षी तालाबों में फैले झाड़ियों पत्तों पर अपने अंडे देती है और उन्हीं पर अपना घोंसला बनाती है। नंबर टू, इस पक्षी को देखिए। ये पक्षी अपना घोंसला ज़मीन के नीचे बनाना पसंद करती है। आप सबने ज़्यादातर पक्षियों को पेड़ों के ऊपर घोंसला बनाते हुए देखा होगा, लेकिन ये पक्षी जिसका नाम है यूरोपियन बी ईटर, ये पक्षी अपना घोंसला ज़मीन के नीचे बनाना पसंद करती है। ये पक्षी पहाड़ों के किनारे या रेत के नीचे अपना घोंसला बनाना पसंद करती है और इन पक्षियों को एक घोंसले बनाने में लगभग 20 दिनों का समय लग जाता है। लेकिन ये पक्षी ये काम अकेले नहीं करती, ये अपने दोस्तों के साथ मिलकर अपना घोंसला बनाती है। लेकिन इस पक्षियों के ये अजीबोगरीब शौक के पीछे वजह ये है कि ये पक्षी हवादार जगहों पर रहना पसंद करती है। लेकिन इन पक्षियों के ये अजीबो-गरीब शौक के चलते कभी-कभी खतरनाक जीवों का भी सामना करना पड़ता है। कभी-कभी इनके घोंसलों में सांप जैसे जीव घुस जाते हैं, जिसके बाद सांप इनके अंडों या बच्चों को अपना शिकार बना लेते हैं। और जैसा इस पक्षी का नाम है अफ्रीकन बी ईटर, ये अपना शिकार मधुमक्खियों को बनाती है। नंबर थ्री, इस पक्षी को देखिए, ये अपना घोंसला पत्तों में बनाती है। इस पक्षी का नाम है कॉमन टेलर बर्ड और ये एशिया में पाई जाती है और ये बिल्कुल यूनिक टाइप का घोंसला बनाती है। ये पक्षी हरे और मजबूत पत्ते को ढूंढती है और उसमें अपना घोंसला बनाती है। ये पक्षी कीड़ों के रेशम से पत्तों को सिलती है। माना जाता है ये पक्षी 100 से 200 टाँके लगाती है, जिसके चलते ये आंधी तूफानों से तो बचती ही है, दूसरे शिकारियों से भी बच जाती है और ये मजबूत घोंसले बनाने में माहिर है। माना जाता है इनके एक घोंसले बनाने में लगभग दो से तीन दिनों का समय लग जाता है। नंबर फोर, इस पक्षी को देखिए, ये अपना घोंसला मिट्टियों से बनाती है और इस पक्षी का नाम है क्लिफ स्वेलो। अब तक आपने पत्तों से लेकर जमीन के नीचे घोंसले बनाने वाले पक्षियों के बारे में जाना, लेकिन ये पक्षी कीचड़ से अपना घोंसला बनाती है। ये पक्षी अपना घोंसला बनाने के लिए कीचड़ का इस्तेमाल करती है और ये अपने छोटी सी चोंच से कीचड़ को उठा के अपने घोंसले तक लाती है, उसके बाद अपना घोंसला बनाती है। ये पक्षी अपने घोंसले को मजबूत करने के लिए लकड़ियों के टुकड़े का भी इस्तेमाल करती है। ये अपने घोंसले बनाने में लगभग 15 से 20 दिन लगाती है, लेकिन ये पक्षी अपने मेहनत से इतना मजबूत और आरामदायक घोंसला बना लेती है, जिसके बाद ये आराम से अपने अंडे को देती है। नंबर फाइव, इस घोंसले को देखिए, ये घोंसला सबसे सुंदर घोंसलों में से एक है और ये घोंसला जो बनाती है उस पक्षी का नाम है वीवर birds. इस पक्षी द्वारा बनाए गए घोंसले सबसे सुंदर और सबसे यूनिक होते हैं और ये पक्षी अपना घोंसला सबसे ऊंचे ऊंचे पेड़ों पर बनाना पसंद करती हैं। इस पक्षी का घोंसला लटकता हुआ होता है, जैसा कि आप अभी देख रहे हो, और उसके साथ-साथ ये सुरक्षित होने के साथ मजबूत भी होता है। ये पक्षी अपना घोंसला बनाने के लिए घास के बड़े-बड़े पत्तों का इस्तेमाल करती है और ये घोंसले बनाने की जिम्मेदारी मेल वीवर birds के ऊपर होती है। और इस पक्षी को अपना घोंसला बनाने में लगभग तीन से चार महीनों का वक्त लग जाता है। नंबर सिक्स, कैक्टस में बने हुए घोंसले।
एक्चुअली ये जो घोंसले बनाते हैं कैक्टस में, इनका नाम है एल्फ आउल। आप सबने ज़्यादातर आउल के घोंसले पेड़ों में देखे होंगे, लेकिन ये रेगिस्तान में पाए जाने वाले आउल अपने घोंसले कैक्टस में बनाते हैं, जो कि काफ़ी ज़्यादा सुरक्षित है। इनके घोंसले शिकारियों के साथ-साथ इंसानों से भी बचा रहता है। शायद इसीलिए आउल को चालाक पक्षियों में से एक माना जाता है। ये थे दुनिया भर में पाए जाने वाले सबसे यूनिक टाइप के घोंसले। आपको कौन सा घोंसला सबसे ज़्यादा पसंद आया कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और ऐसे वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching this video.